नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आज बात करेंगे जिंदगी के सबसे अहम चीज की, आपके दिल की, आपके सोच की और आपके दिमाग की। बात करेंगे उस चीज की जिसके लिए इस पृथ्वी पर हम सबका जन्म हुआ है। बात करेंगे आज भक्ति की, भक्त की बात करेंगे और बात करेंगे भगवान की। भक्त और भगवान के बीच का ये अनूठा रिश्ता हमारी जिंदगी में कैसे काम करता है और किस तरह से आप भगवान तक पहुंच सकते हैं, इस विषय पर आज चर्चा करेंगे। चाल चक्र में आज क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे भक्त और भगवान के संबंध के बारे में। बात करेंगे कि जब आप भक्ति करेंगे तो आपको ईश्वर की शक्ति कैसे प्राप्त होगी, और यह भी बात करेंगे कि जब आप सच्ची भक्ति करते हैं, वास्तव में भक्त होते हैं, तो उससे जिंदगी कैसे बदल जाती है, उसका प्रभाव क्या होता है। वैसे तो भक्त और भगवान का विषय इतना बड़ा है कि उसको समझने और समझाने के लिए हमें कई जन्म लगेंगे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि जो उसकी खास बातें हैं उन पर आपके साथ चर्चा की जाए। सबसे पहले जानते हैं कि भक्ति क्या है और भक्त कौन है। नारद भक्ति सूत्र में कहा गया, सा तस्मिन प्रेम स्वरूपा, प्रेम का स्वरूप है भक्ति। और शास्त्र कहता है कि ईश्वर को ही अपने जीवन का सर्वस्व मानना, ईश्वर को ही अपने जीवन का सब कुछ मानना भक्ति है, और ऐसा करने वाला व्यक्ति भक्त है। ईश्वर को जीवन का सर्वस्व मानना आपको सुनने में लग रहा होगा बड़ी आसान सी बात है कि ईश्वर को हम अपने जीवन का सब कुछ मान लें, लेकिन मामला बड़ा कठिन होता है। ईश्वर के ऊपर हंड्रेड परसेंट अपने आप को छोड़ देना यह बहुत आसान नहीं होता, लेकिन जो कोई ऐसा कर पाता है वो भक्त होता है। भक्ति के अलग-अलग प्रकार बताए गए। नारद भक्ति सूत्र में भक्ति की अलग-अलग व्याख्याएं बताई गई हैं कि किस-किस तरह की भक्ति होती है। लेकिन ये बात समझ लीजिए कि चाहे आप किसी भी तरह की भक्ति कर रहे हैं, भक्ति का जो प्रमुख उद्देश्य है वो ईश्वर की प्राप्ति है।
शास्त्रों में नवधा भक्ति के बारे में चर्चा की गई है। नौ तरीके की भक्ति के बारे में शास्त्र हमारे बताते हैं। इसमें श्रवण, सुनना, कीर्तन, याद करना, स्मरण, स्मरण करना, पाद सेवन, चरण दबाना, अर्चन, अर्चना करना, वंदन, वंदना करना, दास्य, अपने आप को दास समझना, सख्य यानी अपने आप को मित्र समझना और आत्मनिवेदन यानी सरेंडर, ये तमाम रास्ते हैं जिससे आप ईश्वर की प्राप्ति कर सकते हैं। इसमें से किसी भी प्रकार से ईश्वर तक पहुंचा जा सकता है। देखिए, एक बात आप समझिए कि ईश्वर तक पहुंचना आपकी जरूरत है, क्योंकि आपका जन्म इस धरती पर इसलिए नहीं हुआ है कि खाए कमाए, संतान हुई, शादी हुई और मर गए। ये काम तो पशु भी कर लेता है। ये कोई बड़ी, बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं है जिंदगी की। उपलब्धि ये है कि जो बुद्धि और विवेक आपको मिला है उसका सही इस्तेमाल करके जीवन जीते हुए ईश्वर तक पहुंचा जाए। ये मानव जीवन का मुख्य उद्देश्य है। लेकिन भक्ति का जो मार्ग है ना, वो सरल नहीं है, बड़ा कठिन है, कठिनाइयों से भरा हुआ है। आपको लगता होगा कि बहुत आसान सी बात है, मैं अपने आप को ईश्वर को समर्पित कर दूंगा, लेकिन ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए बहुत समय लगता है, बड़ी तपस्या की जरूरत होती है कि आपका मन इतना शुद्ध हो जाए, इतना पवित्र हो जाए कि आप अपने आप को पूरी तरह ईश्वर के चरणों में समर्पित कर दें। और भक्ति के रास्ते पर जब व्यक्ति चलता है ना, तो उसकी जिंदगी की जो निगेटिविटी है, जो पुरानी समस्याएं हैं, वो एक-एक करके सामने आती जाती हैं ताकि वो दूर होती जाएं। इसीलिए जब भक्ति की कठोरता से शुरुआत होती है तो जिंदगी में मुश्किलों की शुरुआत भी हो जाती है। अब ये जानते हैं कि भक्त होने की सबसे बड़ी समस्या क्या है। देखिए, जब आप ईश्वर की भक्ति के रास्ते पे चलते हैं, मैं भक्ति की बात कर रहा हूं, ये बात याद रखिए, मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूं कि आप गए और प्रसाद चढ़ाया और अगरबत्ती जलाए और दीपक जलाए और चल दिए। ये भक्ति नहीं है, ये कर्मकांड है, इसका भक्ति से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जब आप अपने आप को ईश्वर के चरणों में समर्पित कर देते हैं और पूरी तौर से ईश्वर के रास्ते पे चलते हैं, तो जिंदगी में कठिनाइयां आनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि जो पुराने कर्म हैं आपके, पुराने जो नकारात्मक कर्म हैं, उनका भोग होना शुरू हो जाता है। इसलिए जीवन में दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। तो आदमी कहता है, अरे क्या फायदा है भगवान की भक्ति करने का जब इतनी मुश्किल उठानी पड़ रही है। इसीलिए भक्ति की कठिनाइयों से अक्सर लोग ये रास्ता छोड़ देते हैं। कभी-कभी लोग कर्मकांड को, मंत्र का जप करने को और दान पुण्य करने को भी भक्ति समझ लेते हैं। मैं पांच घंटे सुबह और पांच घंटे शाम को पूजा करता हूं, बढ़िया अपना चित्र social media पे डाल दिए ध्यान करते हुए। अरे ये भक्ति नहीं है भाई, और इसी को आप भक्ति समझते हैं और आपके अंदर अहंकार आ जाता है कि मैंने चार घंटे सुबह पूजा करता हूं, मैं पाँच घंटे शाम को पूजा करता हूं, मैं सप्ताह में इतना दान करता हूं, मैं इतना उपवास रखता हूं। अरे ये भक्ति नहीं है, ये आपका साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन है, ये आपकी मानसिक संतोष की स्थिति है, ये भक्ति वक्ति नहीं है। और जो लोग ऐसा करते हैं ना, उनके अंदर आप देखेंगे बहुत जल्दी अहंकार पैदा हो जाता है कि मैंने इतने साल साधना की, मैंने इतने साल तपस्या की, मेरे अंदर एक शक्ति आ गई है। वो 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 अहंकार है आपके अंदर। और अगर अहंकार आया तो ईश्वर भूल जाइए, आपका पतन होना निश्चित है। ईश्वर की उपलब्धि तो भूल जाइए। अगर अहंकार आ गया आपकी पूजा उपासना में, आपकी साधना में, तो आपका पतन जरूर होगा, आपका डाउनफॉल जरूर होगा। एक बात और समझिए कि भक्त जो बनता है ना, वो भगवान की कृपा से ही बनता है। ऐसा नहीं कि भक्त का अपना कोई अलग अस्तित्व है, भक्त भी भगवान का ही एक हिस्सा है। इसलिए भगवान जब कृपा कर देते हैं किसी के ऊपर, तब जाकर कोई व्यक्ति भक्त बनता है। आप देखें, इतिहास कहता है कि हमारी दुनिया में राम आए, कृष्ण आए, गौतम बुद्ध आए, क्या उन्होंने पूरी दुनिया को भक्त बना दिया? क्या नहीं बना पाए ना। जिसको भक्त बनना था वही भक्त बना, और जिसको मुक्त होना था वही मुक्त हुआ। तो भगवान जब अवतार भी लेते हैं तो कुछ खास लोगों की मुक्ति के लिए अवतार लेते हैं, समस्त सृष्टि को मुक्त नहीं करते। उसका कारण यह है कि उससे लीला उनकी समाप्त हो जाएगी। तो भक्त जो बनते हैं ना, वो भी ईश्वर की कृपा से ही बनते हैं। भक्त जो भी कोई आदमी भक्त है, ये समझ लीजिए कि उसके ऊपर ईश्वर की अटूट कृपा है। भक्त।